नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे PYORRHEA की, जो कि बहुत कॉमन समस्या है। 10 में से मेरा ख्याल 2 लोगों को यह होती होगी। बताएंगे आपको ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं, क्योंकि इसका और कोई इलाज नहीं है। homeopathy में बड़ा अच्छा ट्रीटमेंट है। बताएंगे आपको 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं PYORRHEA को ठीक करने की या पेरिडोंटाइटिस को ठीक करने की। PYORRHEA और पेरिडोंटाइटिस एक ही चीज़ होता है, एक ही बात होती है। सबसे पहले साथियों जान लेते हैं PYORRHEA होता क्या है। PYORRHEA साथियों आपके गम्स की वो कंडीशन होती है या वो कंडीशन में फिर वो सिम्टम आते हैं जब आपका जो गम्स में बोन्स होती हैं और टिश्यू होते हैं वह डिस्ट्रॉय होने लगते हैं इन्फेक्शन के कारण बैक्टीरिया के, और बैक्टीरिया का नाम है PYORRHEA एल्वियोलाइटिस। जब यह बैक्टीरिया आपके गम्स को नुकसान पहुंचाता है, आपके बोन्स को डिजनरेट करने लगता है, उस स्थिति को PYORRHEA या पेरिडोंटाइटिस कहते हैं। यह एक थोड़ी चिंतामयी कंडीशन होती है क्योंकि इसमें आपको पस का डिस्चार्ज होने लगता है, ब्लड का डिस्चार्ज होने लगता है, बदबू आने लगती है, और सबसे बड़ी बात आपके जो टीथ के अंदर का पूरा सिस्टम है जो इसको रोके हुआ है उसको डिस्ट्रॉय होने लगता है। तो यह एक समस्या होती है। बताएंगे इसको ठीक करने की आपको दवाएं। जान लेते हैं साथियों इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। सिम्टम्स साथियों आप सब समझते होंगे, मसूड़ों से खून आना, मसूड़ों से पस आना, मसूड़ों में दर्द होना, दांतों का हिलना, यह सब जो समस्याएं होती, मुंह से बदबू आना, दांतों से पस का डिस्चार्ज होना, दांतों से ब्लड का डिस्चार्ज होना यानी गम से, तो यह सब जो समस्याएं होती हैं यह सब PYORRHEA का कारण होती हैं। मेन 3-4 बातें ही होती हैं कि पस आ रहा है आपके मसूड़ों से, ब्लड आ रहा है, बदबू आ रही है और पेन हो रहा है और सूजन है, लाली है। यह सिम्टम्स हैं तो आपको PYORRHEA की संभावना पूरी है। कारण साथियों, कारण के लिए आपको दो बातें समझनी पड़ेंगी साथियों, दो टर्म्स, एक होता है जिंजीवाइटिस, एक होता है पेरिडोंटाइटिस। जिंजीवाइटिस इस पूरी बात की शुरुआत होती है, यानी PYORRHEA से पहले की स्थिति होती है जब आपके गम्स में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूजन हो जाती है मसूड़ों में, लेकिन वो इतने अंदर तक मसूड़ों में नहीं जाती कि आपकी हड्डी को नुकसान पहुंचाए, तो वो हो गया जिंजीवाइटिस। लेकिन जब वही सूजन आपकी हड्डी तक जाने लगती है दांतों की, और हड्डियों को और मस्कुलर टिश्यू को डिस्ट्रॉय करने लगती है, उस स्थिति को पेरिडोंटाइटिस या PYORRHEA कहते हैं।
PYORRHEA की शुरुआत साथियों पहले प्लेक फॉर्मेशन से होती है। आपका इसके ऊपर एक लेयर दांतों पे बनती है जिसको आप बार बार ब्रश करके हटाते हैं, लेकिन वो बनती जाती है, लेकिन वहाँ तक वो जिंजिवाइटिस होती क्यूरेबल है। उसके बाद फिर यह लेयर जो होती है, यह जो प्लेक लेयर होती है, यह जो है कैलकुली के फॉर्म में, टाटार के फॉर्म में आपके बड़े अंदर तक डिपॉजिट हो जाती है। वह थोड़ी अनकंट्रोलेबल सिचुएशन होती है और यह ही PYORRHEA और पेरिडोंटाइटिस होती है। जब आपके कैलकुली दांत में बन जाते हैं, यानी कि हार्ड टाटार आपके इकट्ठा हो जाता है दांतों में, पथरी छोटे छोटे कणों के फॉर्म में, और वह आपको तकलीफ करता है। उसके नीचे बैक्टीरिया ग्रो करता है जो आपके बोन्स को ख़राब करने लगता है दांतों की। यह ही PYORRHEA होता है। लेकिन समस्या है तो उसका इलाज है। पहला इलाज तो आप ही को करना है कि अपने दांतों की सफाई रखें, डेंटल हाइजीन रखें, जो बहुत बड़ा कॉज है PYORRHEA का, वो आप ध्यान रखें। बाकी हम आपको इसको ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं बताएंगे जो आपको लाभ देंगे। दवा बताने से पहले साथियों बता दें, यह दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं। कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे न लीजिएगा। बताते हैं साथियों आपको PYORRHEA को ठीक करने की homeopathy में 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं। नंबर 1 दवा साथियों जो PYORRHEA की homeopathy में ठीक करने की है वह है मर्क्यूरियस सॉल्युबिलिस। मर्सॉल 30 दो दो बूंद दिन में 3 बार उस स्थिति में आपके लिए बहुत कारगर दवा है PYORRHEA को ठीक करने में। जिस समय आपके दांतों में सूजन आ गई हो, लाली आ गई हो, मुंह से बदबू आ रही हो और थूक बहुत आ रहा हो और अक्सर मुंह में छाले भी हों। साथियों आपको लग रहा होगा लाइट थोड़े चेहरे पे कम हो गई है, अभी अभी लाइट चली गई है, इन्वर्टर से अब हम लोग इस लाइट को देखकर एक सिंगल लाइट से शूट कर रहे हैं। बहरहाल विषय चलता रहना चाहिए। बात हो रही है PYORRHEA की। PYORRHEA की साथियों नंबर 1 दवा जो homeopathy में ठीक करने की है वह है मर्क्यूरियस सॉल्युबिलिस। मर्सॉल 30 दो दो बूंद दिन में 3 बार उस स्थिति में बहुत कारगर है जब आपके गम से ब्लीडिंग हो रही हो, मुंह में थोड़ा सा कॉपर ऐसा टेस्ट आ रहा हो, मेटालिक टेस्ट आ रहा हो, फ्रेश ब्लड आ रहा हो और वह रुक ना रहा हो, तो ऐसी स्थिति में homeopathy में सबसे बेहतर दवा इस समस्या को ठीक करने की यानी PYORRHEA को है मर्सॉल। आप मर्सॉल 30 दो दो बूंद दिन में 3 बार लेके PYORRHEA को ठीक करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। फिर साथियों एक स्थिति आती है कि इतनी ज़्यादा बदबू PYORRHEA से मुंह में है कि जो आप थूक निकल रहे हैं, सलाइवा का निकल रहे हैं, सॉलो कर रहे हैं, उस तक में बदबू है। तो अगर उस स्थिति की बदबू हो और कंडीशन हो तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा बैप्टीसिया टिंक्टोरिया है। आप बैप्टीसिया 30 दो दो बूंद दिन में 3 बार ले लें। आप देखेंगे कि जो मुंह में इतनी बदबू की सलाइवा तक जो लील रहे हैं, निगल रहे हैं, सॉलो कर रहे हैं, इंटेक अंदर कर रहे हैं, उसमें भी आपको दिक्कत होने लगती है। तो अगर यह कंडीशन आप में है तो इसकी ड्रग ऑफ the choice आपकी आपकी जो है यह बेप्टीसिया है, बेप्टीसिया दवा आपको ठीक कर देगी। देखिए, हम लोग बात करते करते लाइट भी आ गई, शायद अब प्रॉपर लाइट आपको मिल रही होगी चेहरे पे। हालांकि मेरा ख्याल लाइट कम इम्पॉर्टेंट है और बात ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, रोशनी हो ना हो बात साफ होनी चाहिए। तो baptisia drug of the choice है आपको इस समस्या से निकालने के लिए। दूसरी साथियों एक स्थिति आती है PYORRHEA में कि जब आपने जैसे ही ब्रश करा आपके गम से ब्लीडिंग आने लगी और बदबू आने लगी। अगर यह कंडीशन हो तो इस कंडीशन को ठीक करने की homeopathy में और PYORRHEA को ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है कार्बो वेजिटेबिलिस। कार्बो वेजिटेबिलिस यानी कार्बोवेज 30 दो दो बूंद दिन में 3 बार हर स्थिति में कारगर है। जब आपके PYORRHEA हो और सुबह ब्रश करते हो तो खून आना शुरू हो जाता हो, तो Carbo veg drug of the choice है। यह आपके ब्लड को भी रोकेगी गम से आने से और आपके PYORRHEA को भी ठीक करेगी। फिर एक स्थिति आती है साथियों में कि मसूड़े मुलायम पड़ गए, मतलब मसूड़े दांतों को छोड़ने लगे, PYORRHEA इतना ज़्यादा हो गया कि मसूड़े दांतों को छोड़ने लगे। तो अगर यह स्थिति हो तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है काली कार्बोनिकम। काली कार्ब 30 दो दो बूंद दिन में 3 बार आप ले लें, आप देखेंगे कि आपके मसूड़ों टाइट होने लगे वापस दांतों में, आपका PYORRHEA ठीक होने लगा और ऑफेंसिवनेस भी आपके मसूड़ों की खत्म होने लगी। एक स्थिति साथियों आती है PYORRHEA में कि बहुत जल्दी जल्दी खून आने लगा, थोड़ा चीज़ छुई खून आने लगा, कुछ भी आपने करा खाया खून आने लगा। तो अगर यह इतनी ज़्यादा ब्लडी डिस्चार्ज की PYORRHEA में कंडीशन हो तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है फॉस्फोरस। आप फॉस्फोरस 1 mg की 3 खुराक 5-5 मिनट के फासले पर वीकली ले सकते हैं। आप देखेंगे कि आपका मुंह से जो ब्लड आने की टेंडेंसी है PYORRHEA में वह रुक गई और आप ठीक हो गए। फास्फोरस के मरीज को ठंडी चीज़ें खाना ज़्यादा पसंद होता है, शाम को उसकी तकलीफ़ें करीब 6 बजे बढ़ती हैं और उसके पूरे शरीर में जलन बनी रहती है, बर्निंग का एक एहसास बना रहता है। तो यह स्थिति अगर हो तो फास्फोरस आपका ड्रग ऑफ the choice है। फास्फोरस हेयर फॉल रोकने की भी बहुत अच्छी दवा है, बाल झड़ने से रोकने की भी नंबर 1 दवा फास्फोरस है। फिर एक स्थिति आती है साथियों की मसूड़े पूरी तरह पक गए। तो अगर यह स्थिति हो आपके कि मसूड़े पूरी तरह पक गए हों, सपुरेशन हो गया हो, पस फॉर्मेशन हो गया हो, तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा गन पाउडर है। आप गन पाउडर 3x power में एक एक टैबलेट दिन में 4 बार ले लें, 4 टाइम्स। आप देखेंगे कि आपका जो मसूड़ों का पकना है, सपुरेशन है, पस फॉर्मेशन है, वह रुक गया और आपके मसूड़े स्वस्थ होने लगे। फिर साथियों एक और बहुत अच्छी दवा है, कोई भी दांतों का दिक्कत हो उसको ठीक करने की, खास तौर से PYORRHEA की, और वह है कैल्केरिया रिनालिस। आप कैल्केरिया रिनालिस 3x power में एक एक टैबलेट दिन में 3 बार ले लें अगर आपको PYORRHEA है। यह दवा आपको ओवरऑल आपके पूरे गम्स की कंडीशन को इम्प्रूव करके आपको ठीक कर देगी। फिर एक स्थिति आती है साथियों, आपके PYORRHEA है और आपका मसूड़े तक सूज गए, मसूड़े सूजे हुए हैं और आपके PYORRHEA है, तो उस सूजन को ख़त्म करने और PYORRHEA को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है लेकासिस। आप लेकासिस 1 EM की 3 खुराक 5-5 मिनट के फासले पर वीकली उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपके मसूड़े सूज गए हों, उनमें नीलापन आ गया हो, मुंह में कॉपर ऐसा आपके टेस्ट डेवलप हो रहा हो और रात में सोने के बाद आपकी तकलीफ़ें बढ़ रही हों, तो उन कंडीशंस की drug of the choice Lachesis है। यह दवा आपको 3 खुराक 5-5 मिनट फासले पर वीकली लेने से निश्चित रूप से लाभ देगी। और ड्रग है मैजिकल ड्रग, इसको कहूँगा हेक्ला लावा। दांतों की कोई भी दिक्कत हो, आप हेक्ला लावा 3x power में एक एक टैबलेट दिन में 4 बार ले लें। आप देखेंगे कि दांतों की कोई भी समस्या हो, हेक्ला लावा उसको ठीक कर देती है। यह बहुत कारगर दवा है आपके दांतों के विषय में और दांतों के better health के लिए। ये साथियों को दवाएं थीं PYORRHEA को ठीक करने के लिए। मैं कहूँगा आपसे कि कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से प्रिस्क्राइब करे बिना ना लीजिएगा, क्योंकि हर दवा के अपने सिम्टम्स होते हैं, उसके अच्छाइयाँ होती हैं, उसकी बुराइयाँ भी होती हैं। अगर साथियों आपके मन में कोई क्वेश्चन अराइज हो रहा हो तो आप हमारे नोटिफिकेशन पैनल पर अपने क्वेश्चन को लिख के हमसे आप जवाब पा सकते हैं, या फिर हमारे WhatsApp number 9415 786 380 9415 786 380 पर अपनी Query WhatsApp करके रेलिवेंट सवालों का जवाब हमसे अपने फ़ोन पे प्राप्त कर सकते हैं। साथियों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, SHARE करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब करा है औरों से सब्सक्राइब कराते रहिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्लिक करके सबसे पहले अपने चैनल के नए वीडियो प्राप्त करते रहिएगा। एक बार साथियों फिर दांतों के आपकी health बेहतर रहे इसके लिए यह प्रयास किया गया। आपका हमारा साथ देने के लिए, साथ रहने के लिए और बात को बढ़ाते रहने के लिए, निरंतर एक लय में बढ़ाते रहने के लिए, आगे तक पहुंचाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।